हेलो दोस्तों, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पर। दोस्तों, अगर आप यूट्यूबर हो, नए नए यूट्यूबर हो, जैसे मैं, जैसे कि मैं हूँ, और आप या फिर आप यूट्यूबर बनना चाहते हो तो इस वीडियो को ज़रूर देखो, आपके बहुत काम आएगी। क्योंकि एक गलती जो अभी मतलब जितने भी ज़्यादातर जो नए यूट्यूबर्स हैं ना, एक गलती वो सारे कर रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आपको पता हो कि वो गलती कौन सी कर रहे हैं जिसकी वजह से आगे चल के उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों, जैसा कि हम सबको पता है कि यूट्यूब का जो नया सिस्टम है, एक हज़ार सब्सक्राइबर्स एंड फोर थाउजेंड आवर्स का वॉच टाइम। तो दोस्तों, जिस गलती की मैं बात कर रही हूँ वो गलती इसी टाइम से रिलेटेड है। एक्चुअली लोग क्या कर रहे हैं, ज़्यादातर यूट्यूबर्स, I don't know मुझे ये बात कहनी चाहिए या नहीं, I know कि बहुत सारे यूट्यूबर्स को ये बात बुरी भी लगेगी, but this is the fact. तो दोस्तों, बहुत सारे क्रिएटर्स को सिर्फ ये लग रहा है, जो नए नए क्रिएटर्स हैं, चूँकि चार हज़ार घंटे के का जो वॉच टाइम पूरा करने की तलवार है वो सबके सिर पर लटक रही है, तो उनको क्या लगता है कि मतलब इनफैक्ट बहुत सारे क्रिएटर्स ये कर रहे हैं कि मतलब आधे आधे घंटे की, एक एक घंटे की इवन आपने वीडियो डाल दी और ना तो उनमें कोई कंटेंट है, ना उनकी ऑडियो क्वालिटी अच्छी है, ना उनकी वीडियो क्वालिटी अच्छी है, बस एक सिर्फ एक वीडियो है। तो चलो यहाँ तक तो समझ में आता है कि आपने कुछ कुछ कंटेंट्स बनाए, कुछ भी वीडियोस बनाई, दोस्त या रिश्तेदार जान पहचान उनको बोलकर किसी भी तरह से आपने चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा कर लिया। ओके, आपने एक हज़ार सब्सक्राइबर्स भी कर लिए और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम किसी तरह से शाम दाम दंड भेद अपना कर कर लिया एंड आपका चैनल मोनेटाइज हो गया। मान लो कि एक मिनट के लिए मान भी ले कि सब कुछ करने के बाद आपका चैनल मोनेटाइज हो गया, उसके बाद क्या? मतलब ऐसा नहीं है दोस्तों कि चैनल मोनेटाइज हो जाने का मतलब है कि अब आप राजा बन गए। नहीं, देखो चैनल का मोनेटाइज होना इज़ जस्ट लाइक कि आपने कोई इंटरव्यू पास कर लिया, बट उस जॉब में आपको कितनी तरक्की करनी है, कितना ऊपर जाना है, कितने अपने आप को कितना प्रूफ करना है, ये आगे की प्रोसेस पर डिपेंड करता है। मेरे कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि आप अभी ये जो चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम है ना, इनको पूरा करने के चक्कर में अपनी चैनल पर कुछ भी वीडियोस, जस्ट वीडियोस की बाढ़ मत लगा दो कि बस हमने वीडियोस डाल दिया, भर दिए, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कैसे भी करके पूरा करना है। नहीं, ये मत करो। चलो मान भी लिया अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो भी गया ना, तो देखा है मैंने कि मोनेटाइज होने के बाद भी कुछ नहीं होता, कोई फ़ायदा नहीं होता। इनफैक्ट मोनेटाइज हो जाने के बाद भी आप लोगों को ये भी नहीं बता पाओगे कि आपका चैनल कौन सा है, क्योंकि ना तो उस पर कंटेंट होंगे, ना कुछ भी नहीं होगा।
तो अब करना क्या है? तो दोस्तों नहीं, पहले मैं बताती हूँ कि इससे प्रॉब्लम क्या आएगी। प्रॉब्लम ये आएगी कि आपका चैनल मोनेटाइज तो हो जाएगा, लेकिन चूंकि आपने अपनी वीडियोस पर कोई भी क्वालिटी कंटेंट नहीं डाला है, कोई भी क्वालिटी वीडियोस नहीं डाली है। I know कि इसके बाद आप लोग मेरी वीडियोस को चेक करेंगे, मेरे वॉच टाइम को, मेरे व्यूज़ को चेक करेंगे, बट मेरे व्यूज़ मेरे व्यूज़ कम नहीं है, एक्चुअली मेरे वीडियोज़ ही बहुत कम है। लेकिन फ़िलहाल मैं बात कर रही हूँ चार हज़ार घंटे पूरे करने की जो गलती कर रहे हैं लोग। तो दोस्तों आपने अगर कर लिए पूरे, आपका चैनल मोनेटाइज हो गया क्राइटेरिया पूरा करके, उसके बाद क्या होगा मुझे ये बताओ। लोग आपके चैनल को देखेंगे नहीं देखेंगे, वो आपके कंटेंट को पसंद नहीं करेंगे। लोग दोस्तों अपनी वीडियोस हर किसी को अच्छी लगती है, बट दूसरे की नज़रिए से देख। दोस्तों ए टू जेड, ये जो हमने बचपन में पढ़ा है ना, A to Z A B C D, वो आज से 25 साल पहले भी था और 25 साल बाद भी रहेगा, लेकिन फ़र्क होता है टीचर्स के पढ़ाने पढ़ाने पर। और यही बात यूट्यूब में भी लागू होती है। वीडियोस एक ही एक ही टॉपिक पर बहुत सारे वीडियोस बने होते हैं, बट आपको देखना है कि आपको क्वालिटी वीडियो बनानी है। और ये बिल्कुल भूल जाओ कि 12 महीने के अंदर आपको अपना चैनल मोनेटाइज करना है, अदरवाइज़ पता नहीं क्या होगा, कुछ नहीं होगा। यूट्यूब आपको थोड़ा और एक्स्ट्रा टाइम देगा, वो आपके लास्ट 12 मंथ्स को काउंट करेगा। तो दोस्तों मान लो अगर आपके चैनल को बनाए हुए सात महीने आठ महीने हो चुके हैं और अगर आपको लगता है कि आपकी वीडियोस कुछ खास नहीं है, लोगों को मे बी कि पसंद ना आए, तो उसी को आगे कंटिन्यू करने के बजाय आप अभी से भी अच्छी क्वालिटी की वीडियोस बनाना शुरू कर दो। क्योंकि मैं बार बार बता रही हूँ, चैनल मोनेटाइज होने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं है अगर आपकी वीडियो की क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो दोस्तों मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जस्ट चार हज़ार घंटे पूरे करने के लिए आप कुछ भी मत डालो। मैं बता रही हूँ आगे कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपका चैनल मोनेटाइज होकर किसी कोने में पड़ा रहेगा, ना तो आपको एक पैसे की इनकम होगी और ना ही आपके चैनल को लोग जानेंगे, ना ही जानना तो छोड़ो आप खुद नहीं बता पाओगे कि आप कौन से चैनल के क्रिएटर हो। तो इसलिए मेरी मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप क्वालिटी पे ध्यान दो, ना कि क्वांटिटी पे। क्वांटिटी पे मत जाओ, आपने 100, 200, 150 वीडियोस बना दिए और क्वालिटी कुछ भी नहीं है तो वो ना के बराबर है। और जहाँ तक रही बात एक साल के अंदर इस क्राइटेरिया को ख़त्म करने की, आई I mean इस क्राइटेरिया को पूरा करने की, वहाँ तक पहुँचने की, तो टेंशन मत लो। अगर 12 महीने पूरे होने के बाद भी आप उस क्राइटेरिया को कंप्लीट नहीं कर पाते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों मेरे कहने का मतलब आज की वीडियो में सिर्फ इतना है कि 4000 घंटे के वॉच टाइम को पूरा करने के लिए कुछ भी डालना, कुछ भी भरना बंद करो। किसी तरह से रो धोकर अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो भी जाए ना तो कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको आगे चल के, वो किसी बंद बक्से में पड़ी हुई चीज़ के जैसा होगा। और हो सकता है कि आने वाले दिनों में जो यूट्यूब नए अपडेट्स लाएगा, ऐसा भी हो सकता है कि वो आपकी क्वालिटी को देखे, आपकी वीडियो की क्वालिटी को देखे, फिर उसको लगेगा कि क्या है क्या ये, सिर्फ यूट्यूब और गूगल के स्पेस की बर्बादी, तो आपके चैनल के मोनेटाइजेशन पे प्रॉब्लम आ सकती है। आपने 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा कर लिया तो भी आ सकती है। और अगर अभी प्रॉब्लम नहीं आई, अभी मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम नहीं आई, मोनेटाइज हो भी गया, तो आगे आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। इसलिए दोस्तों क्वांटिटी पे नहीं क्वालिटी पे ध्यान दीजिए। मैं बताऊं, अगर आपकी क्वालिटी धीरे धीरे आप अच्छी करोगे ना, तो आप step wise step wise step wise और अच्छे बनते जाओगे, आपकी वीडियो की क्वालिटी अच्छी होती जाएगी, आप एक अच्छे यूट्यूबर बन जाओगे। लेकिन अगर आप सिर्फ क्वांटिटी पर ध्यान दोगे ना, I am telling you, आप जहाँ हो वहीं रह जाओगे। तो मेरे कहने का मतलब सिर्फ इस वीडियो से इतना है कि क्वांटिटी पे नहीं क्वालिटी पे ध्यान दो। हो सकता है कि आपको थोड़ा वक्त लग जाए, लेकिन एक बार जब आपके चैनल पर लोगों की नज़र पड़ेगी ना, आपकी किसी वीडियो पर नज़र पड़ेगी, तो उनको लगेगा यार ये तो अच्छी वीडियोज़ है, फिर वो आपके चैनल को क्लिक करेंगे, आपके बाकी वीडियोस को चेक करेंगे, या फिर अगर आपकी एक वीडियो उनको पसंद आई तो उससे रिलेटेड अगर उनको कोई और चीज़ चाहिए होगी ना, तो वो स्पेशली आपका, हाँ उसकी ये वाली वीडियो अच्छी थी, वो आपके चैनल को ढूंढेंगे, सर्च करेंगे और फिर इससे आपकी वीडियोस रैंकिंग में भी आ जाएगी। लेकिन अगर आप भर दोगे चैनल को ना, तो अगली बार से बंदा कहेगा ओह ये वाला चैनल है यार, इसमें तो बस कुछ काम की चीज़ें नहीं होती, तो कोई फ़ायदा नहीं है दोस्तों। अगर 4000 घंटे को पूरा करने के चक्कर में आप वीडियोस को भर रहे हो ना, वीडियोस की बाढ़ लगा रहे हो ना, तो I tell you कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए मैं कह रही हूँ, अभी कह रही हूँ, अगर अभी तक आपने कुछ भी वीडियोज़ बना के भरा है अपने चैनल को, तो अभी से भी अच्छी क्वालिटी की वीडियोस बनाना शुरू कर दो। हो सकता है कि आपका चैनल मोनेटाइज होने में थोड़ा वक्त लग जाए, बट एक बार मोनेटाइज होने के बाद आपका चैनल तेज़ी से उड़ान भरेगा, क्योंकि आपकी वीडियो की क्वालिटी अच्छी है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, ताकि आ, जो भी यूट्यूब से रिलेटेड अगर मैं अगली वीडियोस डालूं तो आपको ज़रूर मिलती रहे। वैसे मेरा चैनल गार्डनिंग का है, अगर आपको गार्डनिंग पसंद है तो आप लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। आगे चल के मैं अपने इस चैनल में अपने व्लॉग्स भी डालने वाली हूँ। Thanks for watching, have a nice day.